Hello friends, welcome to my channel cooking with Sharmistha. आज मैं बनाऊंगी Katla fish curry coconut milk के साथ। अगर आप Katla fish के कुछ नया डिश ट्राई करना चाहते हैं या फिर टेस्ट बदलना चाहते हैं तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एकदम सिंपल रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाएगा और टेस्ट भी बिल्कुल अलग है, लेकिन बहुत अच्छा है। आप मेरा वीडियो पूरा एंड तक देखिए और इसे फॉलो करके इसे बनाइए और मुझे बताइए कि आपको ये डिश कैसा लगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे Katla fish के आठ पीसेस लिया है। ग्रेवी बनाने के लिए लगेगा एक बड़ा साइज़ का प्याज ऐसे बारीक कटा हुआ, एक बड़ा साइज़ का टमाटर ऐसे बारीक कटा हुआ, अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबलस्पून, थोड़ा सा हरा धनिया ऐसे बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च, कुछ कड़ी पत्ते, लगेगा mustard seeds one teaspoon, हल्दी पाउडर वन टीस्पून, लाल मिर्च powder one and half teaspoon, धनिया पाउडर वन टीस्पून, नमक स्वाद अनुसार, और लगेगा coconut milk यानी नारियल का दूध वन कप। और मैं ये डिश बनाऊंगी नारियल के तेल में। आप इसके जगह में रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। सबसे पहले मुझे फिश को मैरिनेट करना है, तो इसके लिए मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। अब फिश के पीसेस को इन सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ अच्छे से मिक्स करना है। फिश के सारे पीसेस को मैं अच्छे से मैरिनेट कर लिया है। इसे अब मैं दस पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख दूंगी। पंद्रह मिनट हो गया है, तो मैंने अभी कढ़ाई पे ले लिया है टू टेबलस्पून coconut oil यानी नारियल का तेल। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, तो अब मैं इसमें एक एक करके फिश के पीसेस को ऐड कर दूंगी। एक साइड फ्राई होने के बाद मैं ये पीसेस को पलट दूंगी ताकि दूसरी साइड भी फ्राई हो जाए। ये देखिए फिश के दोनों साइड ही फ्राई हो गया है, तो अब मैं इसे निकाल लूंगी। सेम प्रोसेस में मैं फिश के बाकी पीसेस को भी फ्राई कर लूंगी।
फिश के सारे पीसेस अब फ्राई हो चुका है। अब उस सेम ऑयल में मैं ऐड कर दूंगी mustard seeds और कुछ कड़ी पत्ते। दस पंद्रह सेकेंड्स बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी ginger garlic यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसको तेल में तीन चार मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करना है ताकि अदरक और लहसुन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। पाँच मिनट बाद अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी बारीक कटा हुआ प्याज को। प्याज को अब अच्छे से फ्राई करना है। गैस की फ्लेम को लो पे ही रखना है। प्याज अब अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से फ्राई करना है। इसे तब तक फ्राई करना है जब तक ये टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब मैं इसमें सारे सूखे मसाले ऐड कर दूंगी, जैसे कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक। अब इन सबको तेल में अच्छे से फ्राई करना है। मैं इसमें थोड़ा सा पानी, एकदम कम, मतलब वन टेबलस्पून के जैसा ऐड कर दूंगी ताकि ये जो मसाला है ये अच्छे से पक सके और ये जले ना। मसाले को मैंने छः सात मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये देखिए मसाले से तेल अलग हो रहा है। तो अब मैं ऐड कर दूंगी एक कप पानी। पानी को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करना है। अब मैं इसे ढक दूंगी और इसमें उबाल आने का वेट करूंगी। ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब मैं इसमें फिश के सारे पीसेस को एक एक करके ऐड कर दूंगी। अब फिर से इसे ढक के दो तीन मिनट के लिए पकने दूंगी। दो तीन मिनट बाद मैं इसका ढक्कन खोलूंगी और इसमें ऐड कर दूंगी नारियल का दूध, मतलब coconut milk. अब हल्के हाथों से इसे ग्रेवी के साथ मिक्स करना है। मुझे नमक थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा नमक और ऐड कर रही हूँ। इसे भी ग्रेवी के साथ मिक्स कर दूंगी, लेकिन हल्के हाथों से, नहीं तो फिश के जो पीसेस हैं वो टूट सकते हैं। इसके साथ ही मैं इसमें दो green chilis मतलब हरी मिर्च भी ऐड कर दूंगी। और अब मैं इसे ढक के लो फ्लेम के सात आठ मिनट के लिए पकने दूंगी। सात मिनट बाद मैं इसे खोल रही हूँ। ये देखिए Fish curry एकदम रेडी है। लास्ट में मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दूंगी और मिक्स कर दूंगी हल्के हाथों से।
और ये Fish curry बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो अब मैं इसे सर्विंग बोल में ले लूँगी। ये देखिए, Katla fish curry coconut milk के साथ बिल्कुल रेडी है। आप इसे गरम-गरम चावल के साथ सर्व कीजिए। नॉर्मली Katla fish के जो करी होता है ये उससे बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन ये एकदम ऑसम है। आप इसे बना के देखिए, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। और अगर आपके घर में कोई गेस्ट आए हैं तो आप उनको भी ये सर्व करके दे सकते हैं, उनको भी अच्छा ही लगेगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये डिश कैसा लगा। और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.